हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग क्लास टेंथ मैथ से टॉप पाँच महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जिसे आगामी बोर्ड एग्जाम में पूछे आने की संभावना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या एक है, एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई आधार से सात सेंटीमीटर कम है, यदि कर्ण तेरह सेंटीमीटर हो तो अन्य दो भुजाओं का मान ज्ञात करें। कहने का मतलब यह है कि यहाँ ऊंचाई दिया गया है, कितना है? आधार से सात सेंटीमीटर कम है, लेकिन आधार पता नहीं है। ओके, कर्ण कितना है? तेरह सेंटीमीटर। तो इसके लिए सबसे पहले एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे प्रश्न संख्या एक, हल। ए बी सी, ठीक है। आधार को मान लेते हैं एक्स, माना कि आधार बराबर एक्स सेंटीमीटर। ओके, तो लिख देते हैं एक्स सेंटीमीटर। तो ऊंचाई क्या हो जाएगा? ऊंचाई है आधार से सात सेंटीमीटर कम, यानी कि आधार क्या है? एक्स, तो एक्स से सात सेंटीमीटर कम है, यानी कि एक्स माइनस सात सेंटीमीटर। कर्ण कितना है? तेरह सेंटीमीटर, कर्ण है तेरह सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये क्या है? समकोण त्रिभुज है और समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करते हैं। तो लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है? एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, यानी कर्ण का वर्ग बराबर ऊंचाई का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो कर्ण कितना है? कर्ण है तेरह, यहाँ भी लिख देते हैं तेरह, और ऊंचाई है एक्स माइनस सात और आधार है एक्स, ठीक है। तो कर्ण कितना है? तेरह है, तो तेरह का वर्ग बराबर ऊंचाई है एक्स माइनस सात इसका वर्ग प्लस आधार कितना है? आधार है एक्स, तो एक्स का वर्ग। तो तेरह तेरह क्या हो जाएगा? एक सौ उनहत्तर बराबर एक्स माइनस सात का वर्ग, यानी एक्स माइनस सात में एक्स माइनस सात से गुना करना है, ठीक है। तो आइए गुना कर लेते हैं। देखिए एक्स माइनस सात में एक्स माइनस सात से गुना करना है, ठीक है। क्या हो जाएगा? एक्स में एक्स से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर, ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस, सात में एक्स से गुना होगा ये हो जाएगा सात एक्स, प्लस माइनस माइनस सात में एक्स से गुना करेंगे हो जाएगा सात एक्स और माइनस माइनस प्लस सात सत्ते उनचास। क्या आया? एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स और माइनस का सात एक्स, ये हो जाएगा माइनस का चौदह एक्स और प्लस का उनचास, यानी एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स और प्लस का उनचास, और ये हो जाएगा प्लस का एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद इस सबको जोड़ लेते हैं, ठीक है। एक सौ उनहत्तर बराबर एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, इसमें भी एक छुपा हुआ है और इसमें भी एक छुपा हुआ है, तो ये हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स और प्लस का उनचास, इसको पहले लिख लेंगे, दो एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स और प्लस का उनचास और प्लस का एक सौ उनहत्तर इधर है तो इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का एक सौ उनहत्तर बराबर शून्य, ठीक है। इसके बाद दो एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स प्लस का उनचास और माइनस का एक सौ उनहत्तर, ठीक है। तो नौ में से नौ जाएगा क्या बचेगा शून्य, छः में से चार जाएगा क्या बचेगा दो और ये हो जाएगा एक, यानी माइनस का एक सौ बीस बराबर शून्य। यहाँ चाहे तो आप दो कॉमन ले सकते हैं, जब दो कॉमन ले लेते हैं तो इसमें क्या बचेगा एक्स का स्क्वायर माइनस सात दूना चौदह एक्स और साठ दूना एक सौ बीस बराबर शून्य, यानी फाइनल मेरे पास जो समीकरण आया ये आया एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स माइनस का साठ बराबर शून्य, ठीक है। अब इसका गुणनखंड करना है तो गुणनखंड करना तो आप लोगों को आता ही होगा, ओके, और नहीं करने आता है तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ एक मान लेना है, ठीक है, पहले वाले को और आखिरी वाले को गुना करना है, साठ एकम क्या हो जाएगा साठ, इसका फिर गुणनखंड करना है, दो से तीस दूना साठ, दो से पंद्रह दूना तीस, फिर लगाएंगे तीन से तीन पचे पंद्रह, ठीक है। अब यहाँ आपको ये देखना है, देखिए दो दूना चार, चार तिया बारह, तो बारह पंचे क्या हो जाता है साठ हो जाता है, और बारह में से अगर हम पाँच को घटाते हैं तो क्या आता है बीच वाला आ जाता है, यानी कि सात आ जाता है। लेकिन यहाँ आप कहिएगा यहाँ तो माइनस सात है, कोई बात नहीं, इसको माइनस कर दो और इसको प्लस कर दो तो क्या हो जाएगा माइनस का सात आ जाएगा, ठीक है। यानी कि बारह और पंद्रह परफेक्ट संख्या है इस गुणनखंड के लिए। तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस का बारह एक्स, ठीक है, प्लस का पाँच एक्स माइनस का साठ बराबर शून्य। अब यहाँ देखिए एक पद दो पद तीन पद था, अब मेरे पास एक दो तीन चार पद हो गया, ठीक है। दो पद अलग कर लेंगे और दो पद को अलग कर लेंगे, कॉमन लेना है तो कॉमन लेना भी मैं आपको सिखा देता हूँ। देखिए कॉमन कैसे लेते हैं, देखिए एक्स स्क्वायर माइनस का बारह एक्स है, एक्स स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा एक्स दो बार है, ठीक है, यहाँ बारह है तो लिख सकते हैं, देखिए दो दूना चार, चार तिया बारह, ठीक है, गुने एक्स। अब यहाँ माइनस के साइन के इस तरफ और इस तरफ ऐसा क्या है कि दोनों तरफ है, तो एक एक्स इधर भी है और एक एक्स इधर भी है, ठीक है। तो इसी एक्स को हम क्या करेंगे कॉमन ले लेंगे, तो इसमें क्या बच जाएगा एक्स बचेगा और इधर क्या बचेगा दो दूना चार, चार तिया बारह, ओके। तो एक्स कॉमन लेते हैं तो एक्स माइनस क्या बचता है बारह बचता है, और यहाँ देखिए इसी प्रकार यहाँ कॉमन लेंगे पाँच, तो इसमें क्या बच जाएगा एक्स बचेगा और बारह पंचे साठ, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखना है कि अंदर वाला जो संख्या है ना ये दोनों सेम होना चाहिए, अगर अलग अलग हो जाता है तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं आप गलत कर रहे हो, ठीक है। तो x का x plus पाँच और x minus का बारह बराबर शून्य, इसको दो पार्ट में कर लेते हैं, x plus पाँच बराबर शून्य और x minus बारह बराबर शून्य, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा x plus पाँच है बराबर के इस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का पाँच, और x minus बारह है बराबर के इस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का बारह, ठीक है। देखिए लंबाई हमें क्या माना है, आधार को माना है x, क्या माना है आधार को x माना है, और आधार क्या है लंबाई में ही है, ठीक है। तो लंबाई कभी भी माइनस में नहीं होता है, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि ये ऋणात्मक है इसलिए नहीं होगा, ठीक है। तो आधार क्या हो जाएगा बारह हो जाएगा, तो लिखेंगे आधार बराबर कितना, बारह आंसर, बारह सेंटीमीटर कर दो, ठीक है, आंसर। और ऊंचाई क्या हो जाएगा, ऊंचाई हो जाएगा एक्स माइनस सात, यानी कि बारह माइनस सात यानी कि पाँच सेंटीमीटर आंसर, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या दो को देखते हैं। प्रश्न संख्या दो है, यदि टेन ए प्लस बी बराबर अंडर रूट तीन और टेन ए माइनस बी बराबर एक बटा अंडर रूट तीन, ठीक है, तो क्या करना है, ए और बी का मान ज्ञात करना है। ए जो बीच में दिया हुआ है ना, ए आप लोगों को डराने के लिए दिया हुआ है, ए कुछ भी नहीं है, आप इस पर ध्यान भी मत देना, ठीक है। वैसे क्या है, शून्य से बड़ा है ए प्लस बी और इससे बड़ा है नब्बे डिग्री, ठीक, और यहाँ ए बड़ा है बी से, ठीक है, बस इतना ही लिखा हुआ है, इस पर आपको ध्यान नहीं देना है, आपको सिर्फ इस पर और इस पर ध्यान देना है, ठीक है। तो लिखेंगे प्रश्न संख्या दो का हल क्या है, टेन ए प्लस बी बराबर अंडर रूट तीन और टेन ए माइनस बी बराबर एक बटा अंडर रूट तीन, ठीक है। तो टेन ए प्लस बी बराबर टेन कितने डिग्री का मान अंडर रूट तीन होता है, तो टेन साठ डिग्री का होता है, तो लिखेंगे टेन साठ डिग्री और यहाँ टेन ए माइनस बी बराबर टेन कितने डिग्री का मान होता है, एक बटा अंडर रूट तीन, तो तीस डिग्री का मान होता है। ओके, अब देखिए यहाँ से इस टेन से ए टेन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से ए कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा, ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, इसको समीकरण एक मानेंगे और ए माइनस बी बराबर क्या हो जाएगा, तीस डिग्री, इसको समीकरण दो मानेंगे और समीकरण एक और समीकरण दो को बना देंगे, ठीक है। कैसे बनाएंगे, देखिए ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, ये समीकरण एक है, और ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री, ये समीकरण दो है, ठीक है। जैसे आप लोग बनाते थे ना विलोपन विधि से, चाहे तो आप वैसे ही बना लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इससे कैंसिल हो जाएगा, प्लस बी से माइनस बी कैंसिल हो जाएगा, ए और ए क्या बचेगा, दो ए बराबर साठ डिग्री और तीस डिग्री क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री। तो ए बराबर क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री बटा में दो, यानी कि काटेंगे तो क्या आएगा, पैंतालीस डिग्री। ए का मान क्या आ गया, पैंतालीस डिग्री। ए का मान समीकरण एक या समीकरण दो में रख देंगे, तो लिखेंगे ए का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, ठीक है। तो समीकरण क्या है, ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, तो ये हो जाएगा ए का मान क्या, पैंतालीस डिग्री प्लस बी बराबर साठ डिग्री, तो बी बराबर क्या हो जाएगा, साठ डिग्री, ठीक है। और प्लस का पैंतालीस डिग्री जब बराबर के इस तरफ आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का पैंतालीस डिग्री, यानी कि पंद्रह डिग्री, ठीक है। तो ए का मान क्या आया, ए का मान आ गया पैंतालीस डिग्री और बी के बराबर क्या आ गया, पंद्रह डिग्री, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या तीन को देखते हैं। तो प्रश्न संख्या तीन है, दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है के संलग्न फलकों को जोड़कर एक घनाभ बनाया गया है, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि दो घन हैं और दोनों घन को जोड़कर एक घनाभ बनाया गया है, तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। तो लिखेंगे प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या तीन का हल, ठीक है। दो घन है तो इसको बना लेते हैं, ठीक है। दोनों का आयतन कितना है, चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब, चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब, इसका भी है चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। इस दोनों घन को क्या किया गया है, जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो इससे क्या बना है, एक घनाभ बना है, इसका लंबाई ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसका जब तक लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई पता नहीं चलेगा तब तक हम क्या कर सकते हैं, पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका लंबाई क्या हो जाएगा, इस घन का भुजा और इस घन का भुजा, ठीक है, दोनों को जोड़ देंगे तो इसका लंबाई पता चल जाएगा, ठीक है। चौड़ाई और ऊंचाई तो दोनों बराबर ही रहेगा, ओके। तो यहाँ से आयतन से हम इसका भुजा ज्ञात कर सकते हैं। लिखेंगे घन का आयतन, घन का आयतन कितना है, चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है, और घन के आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, भुजा क्यूब, क्या होता है, भुजा क्यूब बराबर चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो भुजा लिखेंगे, भुजा बराबर इसको अंडर रूट करेंगे चौंसठ, ठीक है, और इस तीन को यहाँ डालेंगे, क्यों, क्योंकि अंदर में तीन संख्या होगा तो उसको एक को बाहर करेंगे। इसे गुणनखंड करेंगे चौंसठ का, तो दो से लगाएंगे तो बत्तीस दूना चौंसठ, फिर दो से लगाएंगे क्या आएगा सोलह, फिर दो से लगाएंगे तो आठ, फिर दो से लगाएंगे तो चार, फिर दो से लगाएंगे तो दो आ जाएगा, ठीक है। यानी एक दो तीन चार पाँच छः बार दो है, एक दो तीन चार पाँच छः बार है, ठीक है। तो तीन बार है तो एक बार लिखेंगे, तीन बार है तो एक बार लिखेंगे, क्या आ गया दो दूना चार सेंटीमीटर। तो ये जो किनारा है कितना हुआ, चार सेंटीमीटर का, ये भी है चार सेंटीमीटर का, दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आठ सेंटीमीटर। तो इसका लंबाई क्या हो गया आठ सेंटीमीटर, ठीक है। चौड़ाई क्या हो जाएगा, चौड़ाई यही रहेगा चार सेंटीमीटर, ठीक है, चार सेंटीमीटर, क्योंकि लंबाई ही तो बढ़ रहा है, चौड़ाई और ऊंचाई तो उतना ही है, ठीक है, और ऊंचाई हो जाएगा चार सेंटीमीटर, ठीक। तो यहाँ हमें क्या करना है कि घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो लिखेंगे घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर two into L B plus B H plus L H, ये फार्मूला होता है, ठीक है। आप ऐसे करके याद कर सकते हो, एल बी एच, ठीक है, एक बार एल बी, एक बार बी एच और एक बार एल एच, ठीक है। दो को कॉमन ले लेना है, दो इंटू एल, एल का मान क्या हो जाएगा, देखिए एल का मान है आठ, बी का मान कितना है चार, प्लस बी, बी कितना है चार गुने एच, एच कितना है चार प्लस एल, ठीक है, तो एल कितना है आठ, एच, एच कितना है चार, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो इंटू आठ चौक बत्तीस प्लस चार चौके सोलह प्लस आठ चौके बत्तीस, ठीक है। तो दो इंटू दो छः आठ, आठ दो दस का शून्य हासिल एक, तीन और एक चार, चार एक पाँच, पाँच तीन आठ, कितना आया अस्सी, अस्सी दोनों क्या हो जाएगा एक सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये क्या आ गया आंसर। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या चार को देखते हैं। प्रश्न संख्या चार है, एक वृत्त की परिधि अठासी सेंटीमीटर है तो वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करें। देखिए इस तरीके के सवाल में हम लोग क्या करते हैं कि जिस चीज़ का मान दिया हुआ होता है उसी का फॉर्मूला लगाकर सवाल को आगे बढ़ा लेते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे प्रश्न संख्या चार का हल, ठीक है। क्या दिया हुआ है, वृत्त की परिधि अठासी सेंटीमीटर, वृत्त की परिधि बराबर अट्ठासी सेंटीमीटर, ठीक है। तो वृत्त की परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर, यानी अट्ठासी सेंटीमीटर, दो गुने पाई का मान क्या होता है बाईस बटा सात गुने आर बराबर अट्ठासी सेंटीमीटर, ठीक है। इससे नहीं कटेगा, ऊपर से गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा बाईस दूना चवालीस गुने आर बराबर सात गुने अट्ठासी, ठीक है। तो आर बराबर क्या हो जाएगा सात गुने अट्ठासी बटा चवालीस, तो चवालीस दूना क्या हो जाएगा अट्ठासी, सात दूना चौदह, यानी कि त्रिज्या का मान क्या आया चौदह सेंटीमीटर आया। ओके, तो हमें ज्ञात क्या करना है, हमें ज्ञात करना है वृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है। निकालेंगे, इसलिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई का मान क्या होता है बाईस बटा सात गुने आर का स्क्वायर, यानी कि आर का मान क्या आया चौदह, तो चौदह गुने चौदह, ठीक है, सात दूना चौदह, तो ये हो जाएगा बाईस गुने चौदह दूना अट्ठाईस, ठीक है। बाईस से अट्ठाईस में गुना कर देंगे, बाईस गुने अट्ठाईस, ठीक है। तो आठ दूना सोलह का छः हासिल एक, आठ दूना सोलह और एक सत्रह, दो दूना चार और दो दूना चार, ठीक है। तो छः सात चार ग्यारह का एक हासिल एक, एक एक दो और चार छः, कितना आया छः सौ सोलह, तो छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या पाँच को देखते हैं। प्रश्न संख्या पाँच का रहा द्विघात बहुपद दो एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस छः के शून्यांकों का योग एवं गुणनफल ज्ञात करें, ठीक है। तो लिखेंगे प्रश्न संख्या पाँच का हल।
ठीक है, द्विघात बहुपद क्या है, दो एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस छः, ठीक है। तो ए जो है किसका मान है, ए का मान है, और ए है बी का मान और ए है सी का मान, ठीक है। तो ए का मान क्या है दो, बी का मान कितना है माइनस आठ और सी का मान कितना है छः, ठीक है। तो शून्यांकों का योग लिखेंगे, शून्यांकों का योग, ठीक है, इसको अल्फा प्लस बीटा भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि एक मूल अल्फा होता है और दूसरा मूल बीटा होता है, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बटा में ए, ठीक है। तो माइनस बी का मान क्या है, तो माइनस का आठ बटा ए, ए का मान क्या है दो, ठीक है, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आठ बटा में दो, दो चौके आठ, कितना आया चार। और शून्यांकों का गुणनफल, ठीक है, यानी अल्फा गुने बीटा क्या होता है, सी बटा में ए, ठीक है। तो सी का मान क्या है छः और ए का मान क्या है दो, तो दो तिया छः, कितना आया तीन आया, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये पांचों सवाल आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो Unlock Study के प्ले लिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।